हलो फ्रेंड्स आप सभी का अपनी यूटूब चैनल पर हार देख स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चत्पति साहोजी माराज यूनिवर्सिटी एनुवल एक्जाम के बारे में वीडियो सारे स्टुडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है इसलिए इस वीडि दे रहे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स जिन इस्टुडेंट के सेमेश्टर एक्जाम नहीं है यानि जो नेशनल एजूकेशन पॉलिसी के अंतरगत नहीं पड़ रहे हैं मतलब बार्सिक परिछाएं जिनकी होती हैं चाहे हम बात कर में एक बारी परिछाएं होती हैं जिसे वार्सिक परिछें एनुवल एक्जाम कहते हैं तो ऐसे सारे स्टुडेंट बिल्कुल ध्यान दे कि आपर यूनिवर्ष्टी के CDC Director Dr. R.K. दुवेदी ने बताया है कि Graduation और PG के एनुवल एक्जाम एक मई से सुरू कराने की तयारी की जा रही है तो फ्रेंट जितने भी स्टुडेंट लगातार कमेंट कर रहे थे एकिसार आखिर में एनुवल एक्जाम कब होगा एनुवल एक्जाम कब होगा तो फाइन विलाल जो भी नोटिस वगारा निकल रहे है वो स्टुडेंट के वार्सिक पर अच्छाए होती है यानि एनुवल एक्जाम होते हैं चाहे वो ग्रेजूएशन के हो चाहे वो PG यानि पोस्ट ग्रेजूएशन के हो वो उनके एक्जाम एक में से सुरू कराने की तयारी यू पारे में एक्जेक्ट इंफार्मेशन मिलेगी कि आखिर में कब आपका टाइम टेविल आने वाला है आपके पास सबसे पहले वीडियो आ जाएगा उसे पहले हमने का चत्पति साओजी माराज यूनिवस्टी को बैक पेपर से रिलेटेड और प्राइबेट फॉर्म्स रि क्योंकि आपके एक्जाम चुनावाबाद लगवाग एक में से सुरू कराने की तयारी की जा रही है कानपूर यूनिवस्टी दोरा वीडियो कैसा लगा कमेंट से बॉक्स में कमेंट करके जुरू बताइगा स्क्रीन पर आपको चैनल को लोगो दिख रहा होगो उस परिक् सब्सक्राइब कर लिजीगा जिसकी लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंशते रहें थैंक्स फॉर वाचिंग और सब्सक्राइब माई चैनल